दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Airport Authority of India की तरफ से डिप्लोमा, बी बी टेक और आईटीआई वालों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर Civil, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक और कंप्यूटर साइंस इंजीनियर एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप Telegram चैनल और WhatsApp ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका Airport Authority of India Eastern Region Kolkata की तरफ से निकाला गया है। ये आपकी एक मिनी रत्न कंपनी है। यहाँ पर आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी रहने वाली है। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपकी रहने वाली है ग्रेजुएट अप्रेंटिस। टोटल यहाँ पर आपकी 30 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है aeronautical, automobile, architecture, civil, computer science, data analysis, electrical, electronic, IT या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है डिप्लोमा वालों के लिए। अगर आपने डिप्लोमा किया है aeronautics, automobile, architecture, civil, computer science, electrical, electronic, mechanical engineering में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। डिप्लोमा वालों के लिए टोटल यहाँ पर 45 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। लास्ट वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है आईटीआई वालों के लिए। अगर आपने आईटीआई किया है कोपा, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिक या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। आईटीआई वालों के लिए टोटल यहाँ पर 55 पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक, डिप्लोमा या फिर आईटीआई किया है इन ब्रांचों में, आप रहने वाले हैं पश्चिम बंगाल, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, अंडमान एंड निकोबार और सिक्किम के, आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात करें आपके मंथली स्टाइपेंड के बारे में तो बी बी टेक वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। डिप्लोमा वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर बारह हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है और आईटीआई वालों को मंथली स्टाइपेंड यहाँ पर नौ हज़ार रुपये प्रति मंथ मिलने वाला है। बात करें आपके अप्लाई प्रोसेस के बारे में तो अप्लाई प्रोसेस यहाँ पर आपका ऑनलाइन रहने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी इकतीस जनवरी रहेगी। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इन पोस्टों में अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी 26 साल रहने वाली है। इसके साथ ही एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ पर आपको एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा पास किया है 2019, 20, 21, 22 या फिर 2023 में आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। इंटरेस्टेड और एलिजिबल कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।